हेलो स्टुडेंट्स मैं सिर्ण सर्सिति वाली डिटन स्कूल के यूट्यूब चैलल पर आपका स्वागत करती हूँ आज हम पड़ेंगे राइट एल्फबेट बिट्विन दा कॉलम बिफोर पहले आने वाले एल्फबेट के बार भी तो भी फोर पहले क्या होता है पहले ठीक है अब यह जो हमें वालिबना इब दिखहरे हैं हमें इन पर आपास के तुर्थ के अब is अब आगे हम आलपास M for monkey, M for monkey से पहले L for lion ठीक है L for lion आगया, अब R for rose है हम आलपास, R for rose से पहले आता है Q for queen K for type, K for type से पहले आता है, J for jug, अब आगे है P for parrot, P for parrot से पहले आता है O for orange, G for girl, G for girl से पहले आता है F for fish, ठीक है, अब हमाल पास है V for man, V for man से पहले आता है U for umbrella तो इसमें हम U for umbrella पहले है, उसके पात है Z for general इससे पहले है, Y for yard T for tiger, T for tiger से पहले है, S for sheep, अब आगे है B for ball, यह तो सब को आता ही होगा B for ball से पहले आता है A for apple, N for nest, N for nest से पहले आता है M for monkey, आगे है J for jug, J for jug से पहले आता है I for ice cream E for elephant, E for elephant से पहले आता है D for dog Last है हमारा O for orange, O for orange से पहले आता है N for nest तो देखे, देखे बच्चों हमारी essay पूरी alphabet complete होगी है जो आपने feeling the blanks रखे ते वो साले भर गए है तो ऐसे ही करना है Thank you so much अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो तो लाइक करें, शेर करें और सबसे ज़्यादा सब्सक्राइब करें तो करे भर उरे साले पस्ता है अगर रग्नै तो यह जो आजए ऑilla पूसम्झस्ट यह जो ढर रगा है फ़र देखे पर बिंगन शुच कि सबस्क्क्त